दोस्तों, संविदा आउटसोर्स कर्मियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आने वाली है। 2024 नियमितीकरण नीति का जो है ऐलान किया जा सकता है सरकार की तरफ से। और यहाँ पे देख सकते हैं 2024 से ठेका कर्मियों को मिलेगा पक्का रोजगार। नियमितीकरण नीति का हो सकता है ऐलान, अभी फाइनली जो है इस पर फैसला नहीं आया है, लेकिन नीति बनाई जा चुकी है। तो इसके लिए कौन कौन से जो है पात्र होंगे, आखिर ये नियमितीकरण नीति क्या है और आखिर जो है इसके लिए कौन कौन से जो है यहाँ पे कर्मचारी इसके लिए जो है एलिजिबल हैं, तो सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दूंगा। तो वीडियो में लास्ट तक बनी रहिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। ये न्यूज जो निकल करके आ रहा है आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं 29 नवंबर 2024 का है, जो कि दो दिन पहले का है। तो सरकार की तरफ से जो है यहाँ पे संविदा आउटसोर्स कर्मियों के लिए बहुत बड़ी जो है यहाँ पे फैसला लेने जा रही है, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं भारत में लाखों लोग संविदा एवं आउटसोर्स के रूप में कार्य करते हैं। आप लोग को पता ही होगा भारत के अलग अलग राज्यों में अलग अलग विभागों में बहुत सारे जो है कार्यरत ऐसे कर्मी हैं जो संविदा फिर संविदा पे या फिर आउटसोर्स पे बहाल है और इन कर्मचारियों को अक्सर कम वेतन, कम सुविधाएं, कम नौकरी जो यहाँ पे दी जाती है और असुरक्षा का जो है सामना करना पड़ता है। आप लोगों को जो भी कर्मचारी इस वीडियो को देख रहे होंगे ये सारी जो है यहाँ पे प्रॉब्लम आप लोगों के साथ ये फिर आ, आ, आ ही रहा होगा। लेकिन अब जो है इन कर्मचारियों के लिए अच्छी खबर है, सरकार ने 2024 से संविदा आउटसोर्स कर्मचारियों को नियमित करने का फैसला जो है लिया है। तो यहाँ पे नियमित करने का जो फैसला लिया है तो आखिर जो है ये क्या है और नियमितीकरण नीति 2024 जो नाम दिया गया है, ये नीति नियमितीकरण 2024 क्या है वो भी मैं आगे इस वीडियो में आपको बताऊंगा। यह नीति लाखों कर्मचारियों के जीवन में बड़ा बदलाव ला सकती है। इससे उन्हें स्थायी नौकरी, बेहतर वेतन और सामाजिक सुरक्षा मिलेगा। आइए इस नीति के बारे में जो है विस्तार से हम लोग जानते हैं। तो आप लोगों को पता ही होगा जैसे ही नियमितीकरण किया जाता है तो जो भी संविदा पे आउटसोर्स पे बहाल कर्मी है उन सभी का जो है लाइफ सुधर जाएगा, अस्थायी नौकरी हो जाएगी, बेहतर जो है वेतन मिलने लगेगा और सारी जो है सुरक्षा मिलेगी जो कि सरकारी कर्मचारियों को जो है मिलती है। तो नियमितीकरण नीति 2024 क्या है, तो आइए इसके बारे में हम लोग डिटेल्स में अच्छे से समझते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, नियमितीकरण नीति 2024 एक नई योजना है जिसका उद्देश्य संविदा एवं आउटसोर्स कर्मियों को नियमित करना है और इस नीति के तहत लंबे समय से काम कर रहे अस्थायी कर्मचारियों को अस्थायी किया जाएगा। इससे उन्हें नौकरी की सुरक्षा और बेहतर सुविधाएं जो है मिलेगी। इस बात को आप लोग ध्यान दीजिएगा, लंबे समय, तो आखिर जो इस लंबे समय में कौन कौन से लोग आते हैं, कौन कौन से कर्मचारी इस लंबे समय में आएंगे, कितना लंबा समय तक जो है कार्य करने वाले कर्मचारी इसमें जो है नियमितीकरण के लिए लाभ उठा पाएंगे, वो सारी जानकारी मैं आगे इस वीडियो में ही देने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं यहाँ पे नीति नियमित नियमितीकरण नीति 2024 आखिर है क्या। तो यहाँ पे देख सकते हैं नीति का जो नाम यहाँ पे दिया गया है सरकार की तरफ से नियमितीकरण नीति 2024 रखा गया है। लागू होने की जो तिथि थी 1 जनवरी 2024 थी, यानी कि 1 जनवरी 2024 को ही लागू होना था, लेकिन अभी तक जो है इस पर फैसला अभी तक नहीं आई है। ठीक है, लक्षित कर्मचारी जो है संविदा आउटसोर्स और ठेका कर्मी जो हो गए इसमें लाभ लाभान्वित हो सकते हैं। और न्यूनतम सेवा अवधि जो है 3 साल है। 3 साल से कम अगर किसी का है तो इसके लिए आप लोग पात्र नहीं है। 3 साल लगातार एक ही विभाग में एक ही जगह पे सेवा दे चुके हैं तभी आप लोग जो है इसके लिए नीति नियमितीकरण नीति 2024 में आप लोग आएंगे। लाभार्थी की संख्या जो होगी लगभग जो अनुमानित जताई जा रही है लगभग 50 लाख जो है पूरे भारत में लाभार्थी इसमें जो है लाभ उठा सकते हैं, यानी कि संविदा आउटसोर्स कर्मचारी इसमें लाभ उठा सकते हैं, यानी कि नियमितीकरण हो सकते हैं।
लागू करने वाली एजेंसी जो है यानी कि जो विभाग है तो श्रम एवं रोजगार मंत्रालय होगा। और मुख्य लाभ जो है क्या क्या है, तो स्थायी नौकरी है, बेहतर वेतन मिलेगा और सामाजिक सुरक्षा मिलेगी, जो कि यानी कि आप लोग को नियमितीकरण किया जाएगा तो एक सरकारी कर्मचारी आप लोग जो है हो जाएंगे। पात्रता की बात करें तो अच्छा कार्य प्रदर्शन और न्यूनतम योग्यता होगी। तो आखिर जो है अच्छा कार्य प्रदर्शन और न्यूनतम योग्यता आप लोग को क्या मांगी जा, जा रही है वो भी मैं आगे इस वीडियो में बताऊंगा। आप लोग जिस भी पद के लिए यहाँ पे जो आप बहाल हैं संविदा पे फिर आउटसोर्स पे, तो उसकी जो है सरकारी योग्यता जो आप लोग को सरकारी बहाली जो निकाली जाती है उसकी जो योग्यता होती है वही योग्यता आप लोग के पास यहाँ पे होनी चाहिए। तो नीति के लाभ जो होंगे, तो नीति के लाभ के बारे में जान लाते हैं, जान जाते हैं। इस नीति से कर्मचारियों को कई तरह के जो है फायदे मिलेंगे। तो आप लोगों को पता ही होगा, जैसे ही सरकारी कर्मचारी की तरह जो है यहाँ पे सुविधाएं मिलेगी, नियमितीकरण किया जाता है तो सारी सुविधाएं आपको मिलेगी जो सरकारी कर्मचारियों को मिलती है। यहाँ पे देख सकते हैं नौकरी की सुरक्षा सबसे पहले हो जाएगी। अस्थायी नौकरी मिलने से कर्मचारियों को लंबे समय तक रोजगार की गारंटी मिलेगी। आप लोग को डर नहीं रहेगा कि हम लोग की कब जो है सेवा समाप्त की जाएगी, कब आप लोग को जो हटा दिया जाएगा, इस तरह का कोई डर आप लोग के पास नहीं रहेगी और जो है लाइफ आप लोग का जो है सिक्योर हो जाएगा, आप लोग के स्थायी नौकरी हो जाएगी। बेहतर वेतन की बात करें तो नियमित कर्मचारियों को आमतौर पर अस्थायी कर्मचारियों से ज़्यादा वेतन मिलता है। आप लोगों को मालूम ही होगा, जो भी कर्मचारी इस वीडियो को देख रहे होंगे संविदा फिर आप या फिर आउटसोर्स पे बहाल होंगे या फिर किसी भी राज्य में होंगे, तो अस्थायी कर्मचारी का जो है वेतन अस्थायी कर्मचारी से जो है नियमित कर्मचारी से यानी कि सरकारी कर्मचारियों से कम दिया जाता है। और सामाजिक सुरक्षा की बात करें तो अस्थायी कर्मचारियों का पेंशन, स्वास्थ्य बीमा जैसे लाभ मिलेंगे। जैसे आप लोग को नियमितीकरण कर दिया जाता है तो अस्थायी कर्मचारियों की तरह सभी सारी सुविधाएं आप लोग को जो है दे होगा। करियर प्रगति की बात करें तो नियमित कर्मचारियों के लिए पदोन्नति और करियर विकास के लिए अधिक अवसर मिलेंगे। तो इस बात को आप लोग यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। जैसे आप लोग को नियमितीकरण कर दिया जाएगा तो आप लोग को जो है प्रमोशन भी किया जाएगा, आपके जो है ऊपरी पोस्ट पे आप जो है आप लोग को जो है यहाँ पे बेहतर लाभ, पदोन्नति का लाभ मिल सकता है। बेहतर कार्य स्थिति की बात करें तो अस्थायी कर्मचारियों को बेहतर कार्य परिस्थितियां और सुविधाएं मिलेगी, जो कि सारी सुविधाएं आप लोग को भी दिया जाएगा। नियमितीकरण के लिए जो है पात्रता है, तो पात्रता कौन कौन सी है तो आइए हम लोग यहाँ पे जानते हैं। तो हर जो है संविदा आउटसोर्स कर्मी नियमितीकरण के लिए पात्र हो, नहीं होगा, सरकार ने कुछ मानदंड तय किए हैं, ठीक है। तो इस बात को आप लोग ध्यानपूर्वक देखिएगा, वीडियो को बिना स्किप किए तभी आप लोग जो है सारी बातें समझ में आएंगी। तो कर्मचारियों को जो है कम से कम तीन साल तक लगातार काम किया होना चाहिए। एक ही विभाग एक ही जगह पे आप लोग को लगातार तीन साल का जो है कार्य अनुभव होना चाहिए, तभी इसके लिए आप लोग जो है पात्र हैं। अगर तीन साल से कम है तो आप लोग जो है इस नियमितीकरण नीति दो हज़ार चौबीस के लिए पात्र नहीं होंगे। कर्मचारियों का कार्य प्रदर्शन अच्छा होना चाहिए, जो कि आप लोग को देख सकते हैं कि आप लोग जो भी कार्यालय में पदस्थापित हैं वहां से आप लोग को जो है कार्य प्रदर्शन का अच्छा जो है यहाँ पे जो प्रशस्ति पत्र होता है या फिर जो है आप लोग को वहाँ से मिला होना चाहिए। कर्मचारियों के पास उस पद के उस पद के लिए जो न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता होनी चाहिए, जिस पद के लिए आप लोग को नियमितीकरण किया जाएगा उसकी योग्यता आप लोग के पास होनी चाहिए। कर्मचारियों की उम्र नियमितीकरण के समय पचास वर्ष से कम होनी चाहिए। तो इस बात को आप लोग ध्यान दीजिएगा, पचास वर्ष से जिनका भी जो है उम्र ज़्यादा हो चुका है उनको इस जो है नियमितीकरण नीति के लिए जो है लाभ नहीं मिलेगा। पचास वर्ष से कम उम्र के लोगों को ही इसके जो है लाभ मिलने वाले हैं। कर्मचारियों के खिलाफ कोई बड़ी अशासन कार्रवाई नहीं होनी चाहिए। आप लोग के जो है आप लोग के ऊपर विभाग के द्वारा फिर किसी भी तरह की अनुशासनात्मक कार्रवाई नहीं होनी चाहिए, तभी आप लोग जो इसके लिए पात्र हैं। नियमितीकरण की प्रक्रिया के बारे में हम लोग समझ लेते हैं कि आखिर नियमितीकरण की प्रक्रिया किस तरह से होगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, बताई गई है नियमितीकरण प्रक्रिया कुछ इस तरह होगी, जो कि सात पॉइंट आपको यहाँ पे दिया गया है, ध्यानपूर्वक सुनिएगा। पात्रता की जांच जो होगा, सबसे पहले यह देखा जाएगी कौन से कर्मचारी नियमितीकरण के लिए पात्र हैं, ठीक है। सबसे पहले ये देखा जाएगा कि कौन से कर्मचारी जो है नियमितीकरण के लिए पात्र हैं, तो पात्र के लिए आवेदन पत्र जो है भरा जाएगा। अपात्र कर्मचारियों को एक आवेदन फॉर्म भरना होगा। जैसे ही इसकी जो है फैसला आ जाती है, फिलहाल तो अभी फैसला नहीं आया है, अभी नीति ही बनाया जा रहा है, इस पर फैसला जैसे ही आता है तो आप लोगों को एक आवेदन फॉर्म दिया जाएगा, उसको आप लोग को भर करके जो है अपने कार्यालय में ही जमा करने होंगे। उसके बाद जो है दस्तावेज सत्यापन होगा, कर्मचारियों के दस्तावेज सत्यापन की जांच की जाएगी, ठीक है। जो भी पद के लिए आप लोग आवेदन करेंगे उस पद के लिए आप लोग को जो योग्यता होनी चाहिए और आप लोग को दस्तावेज का सत्यापन होगा कि आखिर जो योग्यता दे रहे हैं वो सही है या फिर गलत है। कौशल परीक्षण होगा, कुछ मामलों में कर्मचारियों को कौशल परीक्षण भी किया जा सकता है। साक्षात्कार के लिए आप लोगों को जो डिपार्टमेंटल एग्जाम जिसे कहते हैं वो भी होने की संभावना जताई जा रही है। चयनित कर्मचारियों को साक्षात्कार लिया जा सकता है और साथ स्वास्थ्य जांच भी होगा, कर्मचारियों की मेडिकल जांच की जा सकती है और नियुक्ति पत्र भी आप लोग को अलग तरह से दिया जाएगा। सफल कर्मचारियों को जो है नियुक्ति पत्र दिया जाएगा, नए सिरे से जो आप लोग की उसी विभाग में ज्वाइनिंग कराई जाएगी। तो ये सात पॉइंट आप लोग के लिए बहुत ही जरूरी है, इस बात को आप लोग ध्यान दीजिएगा। और साथ ही साथ आप लोग की जो है योग्यता भी होनी चाहिए, उस बात पे भी आप लोग को ध्यान दीजिएगा। और 50 वर्ष से कम उम्र होना चाहिए, इस बात पे भी आप लोग को जो है गौर करना पड़ेगा। नियमितीकरण का जो है प्रभाव आपको क्या होने वाली है, तो प्रभाव के बारे में हम लोग जानते हैं। इस नीति का जो है प्रभाव बहुत व्यापक होने वाली है, ठीक है, बहुत व्यापक होगा, क्योंकि भारत में जो है लगभग 50 लाख कर्मचारियों को इसका लाभ मिल सकता है, जो कि अनुमानित है। तो सोच लीजिए 50 लाख कर्मचारियों को अगर नियमितीकरण किया जाता है तो कितने बड़े स्तर पे जो यहाँ पे व्यापक प्रभाव पड़ेगा सभी के जीवन पे, एक अच्छी जो है उसमें बेहतर सुविधाएं मिलेगी, उनकी जीवन जो है सिक्योर हो जाएगी, लाइफ सिक्योर हो जाएगा, कर्मचारियों की आय में वृद्धि होगी और उससे जो है उनके जीवन स्तर भी सुधरेगा। कर्मचारियों को बेहतर सामाजिक सुरक्षा मिलेगी, नियोक्ताओं को अधिक प्रतिबद्ध और कुशल कर्मचारी मिलेंगे, अर्थव्यवस्था को मजबूती मिलेगी क्योंकि अधिक लोगों के पास स्थायी आय होगी। तो इसी को मद्देनजर रखते हुए सरकार जो है इस पर फैसला लेने जा रही है। चुनौतियों और आलोचना की बात करें तो कुछ चुनौतियां और आलोचना भी आ रही है, वो तो आप लोगों को पता ही होगा, हर एक काम में कुछ अड़चने भी आते हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो चाहते हैं कि ये काम ना हो। तो देख सकते हैं यहाँ पे तीन पॉइंट यहाँ पे दिया गया है। कुछ नियोक्ताओं को कहना है कि इससे उनकी लागत बढ़ेगी, तो लागत तो सरकार पे ऑलरेडी है कि बढ़ेगी ही, जैसे अस्थायी किया जाता है तो बढ़ना तो तय है और बढ़ेगी ही। और साथ ही साथ कुछ लोगों का मानना है कि इससे नए रोजगार के अवसर कम हो जाएंगे, तो कुछ लोगों का कहना है कि ये नए सिरे से जो है रोजगार दिया जाए, तो ये गलत, एक तरह से गलत कर सकते हैं। जो भी संविदा आउटसोर्स कर्मी बहाल हैं उनको सबसे पहले जो है स्थायी किया जाना चाहिए, उसके बाद ही नया रोजगार जो है लाने की यहाँ पे सरकार की जो है मंशा होनी चाहिए। तो ये तो गलत बात है जो लोग कह रहे हैं। कुछ लोगों का विशेषज्ञों का कहना है कि इस नीति को लागू करना मुश्किल हो सकता है, तो थोड़ा बहुत मुश्किल तो है क्योंकि बहुत ज़्यादा संख्या में यहाँ पे जो है यहाँ पे कर्मचारियों को यहाँ पे नियमितीकरण किया जाएगा। सरकार का पक्ष हम लोग सुन लेते हैं कि सरकार का पक्ष क्या है। तो सरकार का कहना है कि यह नीति जरूरी है और जो कि बहुत ही जरूरी है आप लोग भी जानते ही होंगे कि बहुत सारी जो है शोषण हो रहा है यहाँ पे आउटसोर्स और संविदा कर्मियों के साथ। तो ये नीति तो जरूरी है ही, ये सरकार का कहना है। इस चार पॉइंट यहाँ पे सरकार दिया गया है कि आखिर क्यों यहाँ पे नियमितीकरण नीति लाया जा रहा है। तो इस कर्मचारियों को, इससे जो है कर्मचारियों को न्याय मिलेगा, ठीक है, इससे जो है कर्मचारियों को न्याय मिलेगा। साथ ही साथ इससे श्रम कानूनों का बेहतर पालन होगा, इससे कर्मचारियों की उत्पादकता बढ़ेगी और इससे जो है समाज में असमानता कम होगी। तो ये चार पॉइंट के तहत देखते हुए जो सरकार इसमें जो है फैसला लेने की संभावना जताई जा रही है। नियमितीकरण के लिए तैयारी की बात करें दोस्तों, तो नियमितीकरण के लिए तैयारी जो है कौन-कौन सी है तो यहाँ पे जानते हैं। अगर आप एक संविदा या आउटसोर्स कर्मचारी हैं तो आप इस तरह की तैयारी कर सकते हैं, आप लोग तैयारी करके रख सकते हैं। फर्स्ट पॉइंट जो है, अपने दस्तावेज तैयार रखें। जिस भी पद के लिए आप लोग जो है योग्य हैं, जिस भी पद पर कार्यरत हैं, उस पद के लिए जो योग्यता है सरकारी बहाली के लिए योग्यता आप लोग जो है तैयार रखें। अपने कार्य प्रदर्शन पर ध्यान दें, अच्छी तरह के जो है तरीके से जो है अपने विभाग में काम करें ताकि आप लोग में जो कोई अनुशासनात्मक कार्रवाई ना हो। अपने कौशल को बढ़ाएं, नीति के बारे में जानकारी रखें, जो कि मैं आपको सारी जानकारी दे दिया हूं, और अपने अधिकारों के बारे में जानें। तो यही जानकारी निकल करके आ रही थी फ्रेंड्स आप लोग को जो है यहाँ पे नीति नियमीकरण 2024 को लेकर के कि आखिर जो है सरकार इसके लिए कौन-कौन से जो है फैसला ले सकती है और आप लोग कौन-कौन से जो है इसके लिए आवेदन, आवेदन कर सकते हैं, एलिजिबल कौन-कौन सी एलिजिबिलिटी क्या-क्या है, वो सारी जानकारी मैं आप लोग को यहाँ पे दे दिया हूँ। फिर भी किसी तरह का डाउट है तो आप लोग वीडियो में कमेंट बॉक्स कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आप लोग का जो है रिप्लाई करने का जो है प्रयास करूंगा। और आप लोग इसी तरह की जो है हमारे चैनल पर बने रहिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हमारे चैनल पे इसी तरह का जो है लेटेस्ट अपडेट आपके चैनल के माध्यम से जो है आप लोग के लिए देता रहता हूं। तो फ्रेंड्स मिलता है आप लोगों से एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।